नमस्ते दोस्तों, साउंड एंड टेक में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज का वीडियो होने वाला है एक एफएक्स प्रोसेसर के ऊपर। सो दोस्तों, ये इसका नाम मुझे लगता है किसी को बताने की ज़रूरत नहीं है, ये क्या है और क्यों हम यूज़ करते हैं। सिर्फ आज इस वीडियो में हम ये बताएंगे ये जो चार वॉल्यूम्स हैं इसका फंक्शंस क्या है, कैसे हम इसको सेट करेंगे। बेसिकली दोस्तों ये गिटार के लिए यूज़ होने वाला एक प्रोसेसर है जो boss की तरफ से आता है DD3, पर हम ये स्टेज और लाइव प्रोग्राम में वोकल के लिए भी यूज़ करते हैं। सो फिर चलिए देख लेते हैं इसका सेटअप। दोस्तों DD3 का ये जो चार वॉल्यूम आते हैं, इस चार वॉल्यूम्स का हर एक का एक फंक्शंस होता है, जो कि पहले आता है ई लेवल यानी कि आपका इको लेवल का वॉल्यूम, उसके बाद आएगा फीडबैक, फीडबैक का वॉल्यूम, उसके बाद आएगा आपका डिले टाइम का वॉल्यूम, उसके बाद आता है मोड सिलेक्टर। DD3 में चार मोड सिलेक्टर यूज किया हुआ है, जिसके जरिए आप 50 milliseconds, 200 milliseconds, 800 milliseconds और होल्ड पे DD3 use कर सकते हो। अब बात करते हैं किसका काम क्या है। सो, अगर मैं इस सभी को एकदम से कम कर देता हूं और इसको भी डिफ़ॉल्ट पहले ले आता हूं, तो फिर पहले जो इको लेवल आता है दोस्तों, वो इको लेवल हमारा जो इनपुट वॉइस है उसको यहाँ सिलेक्ट हुआ मूड के अनुसार इको लेवल देता है। उसके बाद जो फीडबैक आता है दोस्तों, वो इको लेवल बैक होके कितना वापस आएगा वो ठीक करता है ये फीडबैक लेवल। यानी कि अगर आप 200 मिलीसेकेंड और 800 मिलीसेकेंड में ये डिले ऑपरेट कर रहे हो तो यहाँ इको लेवल बढ़ाने से आपका आवाज़ का एक ही रिपीट आएगा। उसके बाद आप अपना आवाज़ को जितना गुंजवाना चाहते हो उसके लिए आपको ये फीडबैक का यूज़ करना पड़ेगा। फीडबैक आप जितना बढ़ाते जाओगे आपका आवाज़ उतना ही गूंजता जाएगा इको होकर। अब आता है डिले टाइम का बारी। डिले टाइम का काम क्या है दोस्तों, आपका वो जो गूंजता हुआ आवाज़ है, यानी कि आप मान लीजिए एक बार ये इको लेवल दे के हेलो किए, उसके बाद आप फीडबैक बढ़ा देते हो तो हेलो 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 होता ही जाता है। वो दो हेलो के बीच जो टाइम का डिफरेंस है वो कितना होगा ये ठीक करता है डिले टाइम का इस वॉल्यूम। सो, मैंने अभी तक आप सभी को ज्ञान बहुत दे दिए, देख लेते हैं एक एक का फंक्शंस कैसा होता है और सुनने में कैसा लगता है।
दोस्तों मैंने DD3 का सेटिंग्स कर लिया, कनेक्शंस भी कर लिया, पर इसको अभी किसी भी इफेक्ट में ऑपरेट नहीं कर रहा हूं, इसीलिए आप सभी को ड्राई सुनाई पड़ रहा है। तो चलिए इसका इफेक्ट टेस्ट कर लेते हैं।
सो फ्रेंड्स, मैं बेसिकली इस वीडियो को बना रहा हूं DD3 का इन चारों वॉल्यूम्स का काम क्या है ये आप लोगों को अच्छी तरह से समझाने के लिए। तो फिर देखिए दोस्तों, मैंने DD3 का मोड अभी 800 मिलीसेकेंड पे सेट किए हैं। अब इसके बाद थोड़ा इको लेवल खोल के आपको इको दिखाएंगे। देखिए, हेलो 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 हेलो, ये अभी आप देखिए मेरा जो आवाज है ये अभी एक बार रिपीट होके आ रहा है, क्योंकि फीडबैक और डिले दो ही जीरो पे सेट किया हुआ है। अब देखिए मैं फीडबैक खोलता हूं। Hello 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 check. दोस्तों, मैंने जितना फीडबैक खोलता गया मेरा आवाज उतना ही गूंजता गया। फिर से मैं फीडबैक थोड़ा खोलता हूं और इको लेवल को भी खोलता हूं। हेलो चेक हेलो, देखिए मेरा आवाज गूंजता हुआ आ रहा है इको होके। हेलो, ये मेरा हेलो जो है वो बहुत जल्दी से हो रहा है। ये दो हेलो के बीच डिफरेंस लाएगा ये डी टाइम। देखिए, hello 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 hello. मैं जितना डिले टाइम खोलता गया मेरा हेलो डिले होके होके बहुत दूर तक जाता गया। मैं डिले टाइम जब फुल खोल दिया तब एक हेलो से दूसरे हेलो के बीच थोड़ा मिलीसेकंड का एक गैप बन गया। अभी आपको ये प्रोग्राम के लिए कैसा सेटअप करना पड़ेगा 800 एमएस में, इसका एक छोटा सा डेमो आपको दे रहा हूं। देखिए, इको लेवल आप इतना ही खोलेंगे जैसे आपका एक हेलो ही रिटर्न होके वापस आए। देखिए, हेलो हेलो, मेरा हेलो एक ही रिटर्न आ रहा है। उसके बाद फीडबैक ऐसे खोलेंगे कि तीन और चार हेलो इसके साथ जोग हो जाए। देखिए, हेलो हेलो हेलो, ये चार हेलो जोग हो रहा है पहला वाला ओरिजिनल इनपुट के साथ। ये चार को मैं डिले करके सेट करूंगा। देखिए, hello check one testing, hello check one two three testing check one, hello testing check one two three four five six seven eight nine ten, hello. हाँ, हेलो, हाँ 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 हाँ, ठीक। देखिए, मैं सिंगर तो नहीं हूँ, इसीलिए गाना गा के आप लोगों को डी टाइम का काम दिखा नहीं सकता हूँ, पर मैं कोशिश किया आपको डी टाइम का काम क्या है और आपको ये चार वॉल्यूम कहाँ रख के अपने सिंगर का दिल खुश करना है। फिर से देख लीजिए। हाँ, चेक टेस्टिंग। देखिए दोस्तों, यहाँ जो मैंने 800 मिलीसेकेंड पे डिले सेट किया उसका क्वालिटी कैसा है। हाँ, चेक टेस्टिंग वन। इससे आप अपना सिंगर को चला सकते हो। दोस्तों, आज का सेटिंग्स का वीडियो बस यहीं तक रहेगा, इसका बहुत पार्ट आने वाला है। आप प्लीज हमारे साथ जुड़े रहिए और देखते रहिए साउंड एंड Tech को।